नियाले वसरकार पदुषर से देश को बचाने की लाग कोशिश कर ले और कितना भी कारून मरा ले लेकिन इनका जीले में तैनाद वनावी कारियों पर इसका कोई प्रभाव पड़ता नहीं दिखाई दे रहा पदुषर की नियम इस विभाव को कोई मैने नहीं रखते पदुषर को नियंदर करने को लेकर एंजेटी ने अंधी नियम जारी कर कड़ाई से पलन करने के निर्देश दिए हैं पर जनपत के वन विभा के गेस्ट हाउस प्रभारी कमल पत्रिपाटी पर कोई प्रभाव पड़ता नहीं दिख रहा जहां इनकी आदेश से गेस्ट हाउस परिसर में कूडे की धेरों में आग लगवा कर एंजेटी के आदेशों में पलिता लगाया जा रहा है इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोगों को सास लेने में कितनी परिशानी हो रही है या पर्यावरन को कितना नुकसान पहुच रहा है चौकिदार मूलचन ने इस पस्ट कहा है कि दरोगा जी के आदेश से आग लगाई गई है हमें किसी नियम की जानकारी नहीं है सरकार के बड़े अधिकारी प्रदुशार से डिपटने के लिए जत्तो जहद में लगे हैं माहनी सुप्रेम कोड धुएं से चिंति दिखाई दे रहे हैं तो वहीं वन विभाग को कोड़े के धेरों में आग लगाने में जराभी संकोष नहीं है और कोड़े के धेरों में आग लगाकर NGT के निमों के साथ खुला खिलवार कर रही है सब्सक्राइब तो जांस की जाएगी चोगिदार ने आग लगाया कैसे आग लगी और तो जांस के बाद ही पता चलेगा और जो भी इसमें दोसी होगा यदि उसने पता जलाया है तो उसके खिलाब करवाई आग तो लगाईगी जी मतलग कूला धेल लगे हैं तो गंदे लग किसना कहा आग लगा दू हमारे जेमियो साब में कौन है रेंजे साब उह है काना ओड़ी बन विभाग वाली है और हम नाम तो जानती लिए कहा कि रेंजे साब ती है उन्हें ने को आग लगाओ हाग लगा दू कहा उन्होंने हां मतलब झाल